प्रिय मित्रों, आपका अपने चैनल G.S Yukti पर हार्दिक स्वागत है। आज हम लोग G20 के संबंध में अध्ययन करेंगे। G20 यानी ग्रुप ऑफ ट्वेंटी। मित्रों, हाल ही में G20 summit 2023 Bharat के न्यू दिल्ली में संपन्न हुआ। 9 से 10 सितंबर को ये संपन्न हुआ। इसमें 19 देश, एक और यूरोपियन संघ के राष्ट्राध्यक्ष थे, साथ ही साथ कुछ अन्य देश भी शामिल हुए थे इसमें। आइए डिटेल से देखते हैं। ग्रुप ऑफ ट्वेंटी G20 अंतर्राष्ट्रीय आर्थिक सहयोग का प्रमुख मंच है। भारत 1 दिसंबर 2022 से 30 नवंबर 2023 तक अठारहवें G20 सम्मेलन की अध्यक्षता कर रहा है। भारत की G20 अध्यक्षता का विषय वसुधैव कुटुंबकम या एक पृथ्वी एक परिवार एक भविष्य। G20 क्या है? G20 की शुरुआत वर्ष उन्नीस सौ निन्यानवे में एशिया में आए वित्तीय संकट के बाद वित्त मंत्रियों और सेंट्रल बैंक के गवर्नरों के लिए वैश्विक आर्थिक और वित्तीय मुद्दों पर चर्चा करने के लिए एक बैठक के तौर पर हुई थी। वर्ष 2008 में G20 के नेताओं का पहला शिखर सम्मेलन आयोजित किया गया था। G20 के सदस्य देश, मित्रों जैसा कि आप जानते हैं कि इसमें 19 देश और एक यूरोपीय यूनियन शामिल है। यह समूह वैश्विक सकल घरेलू उत्पाद का लगभग पचासी प्रतिशत तथा विश्व की दो तिहाई जनसंख्या का प्रतिनिधित्व करता है। मित्रों, इसे याद रखने के लिए हम लोग एक ट्रिक याद रखेंगे। गुरुजी सीता अब S S C F C I में जॉब करती है, जिसमें जॉब करती है का कोई अर्थ नहीं है। मित्रों, हाल ही के G20 सम्मेलन में एक घोषणा पत्र भी शामिल था। ये क्या है? इसे दिल्ली डिक्लेरेशन कहते हैं। अब इसको सभी ने कंसेंसस से पास कर दिया था। देखते हैं यह क्या है। हमें बहुत ही चुनौतीपूर्ण समय में इस G20 सम्मेलन की अध्यक्षता मिली है। G20 सम्मेलन का साझा घोषणा पत्र सैंतीस पेज का है और इसमें कुल मिलाकर तिरासी पैराग्राफ हैं। इसे ही नई दिल्ली डिक्लेरेशन कहा गया। सीतारमण, फाइनेंस मिनिस्टर। मित्रों, और देखते हैं इसमें क्या था। दिल्ली घोषणा पत्र में माना गया कि एसडीजी हासिल करने में एक झटका लगा है और इस कमजोरी को दूर करने के लिए प्रतिबद्ध है। ऐसा करने के लिए नेताओं ने विकासशील देशों का समर्थन करने, टिकाऊ वित्त को बढ़ाने के लिए सभी स्रोतों से सस्ती, पर्याप्त और सुलभ वित्त पोषण जुटाने की अपनी प्रतिबद्धता की पुष्टि की है। यानी एसडीजी के जो लक्ष्य हैं, सत्रह लक्ष्य, उसको हासिल करने में झटका लगा है, तो उसको ठीक करेंगे कि इसमें जो जो कमजोरियाँ थी उसको सभी देश मिलकर दूर करेंगे। मित्रों, डिक्लेरेशन की दस बड़ी बात थी। पहली बात थी सभी देश सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल पर काम करेंगे, वन फ्यूचर अलायंस बनाया जाएगा। दूसरा दूसरा सभी देशों को यूएन चार्टर के नियमों के मुताबिक ही काम करना चाहिए। तीसरा, बायोफ्यूल अलायंस बनाया जाएगा, इसके फाउंडिंग मेंबर भारत, अमेरिका और ब्राज़ील होंगे। मल्टीलेटरल डेवलपमेंट बैंकों को मजबूती दी जाएगी, उन्हें बेहतर और ज़्यादा कारगर बनाया जाएगा। पांचवा, ग्लोबल साउथ की प्राथमिकताओं पर विशेष रूप से जोर दिया जाएगा। छठा, क्रिप्टो करेंसी को लेकर एक ग्लोबल पॉलिसी बनाने को लेकर बातचीत की जाएगी। सातवां, कर्ज को लेकर बेहतर व्यवस्था बनाने को लेकर कॉमन फ्रेमवर्क बनवाने की बात पर जोर दिया। आठवां, दुनिया में तेजी से विकास करने वाले शहरों को फंड भी प्रदान किया जाएगा। नौवां, ग्रीन और लो कार्बन ग्रीन और लो कार्बन एनर्जी टेक्नोलॉजी पर सभी देशों के साथ लगातार काम किया जाएगा। और दसवां और अंतिम, आतंकवाद पर रोक लगाने के लिए सभी देश मिलकर काम करेंगे। ग्लोबल जीडीपी का पचासी परसेंट G20 के पास। G20 जो अभी हाल ही में संपन्न हुआ है, उसमें एक चीज़ पर जोर दिया गया है, वह है भारत की अध्यक्षता में लाइफ मूवमेंट के साथ टिकाऊ विकास। मित्रों, G20 जो G20 में जितने देश हैं उनके साथ ये खास बात है कि ग्लोबल जीडीपी का करीब 80 परसेंट G20 देशों से आता है। कहीं कहीं ये पचासी परसेंट लिखा मिलता है, तो 80 से पचासी परसेंट G20 देशों से आता है। G20 देशों का करीब पचहत्तर परसेंट इंटरनेशनल ट्रेड है। G20 देशों में विश्व की कुल सिक्सटी फीसदी आबादी रहती है। G20 में दुनिया के विकसित और विकासशील देश शामिल हैं। मित्रों, भी इसी सम्मेलन में जो भी G20 का हाल ही में सम्मेलन हुआ है, उसमें वैश्विक जैव ईंधन गठबंधन का भी शुभारंभ किया गया है। यह सम्मेलन भारत मंडपम में संपन्न हुआ। वैश्विक जैव ईंधन गठबंधन या जीबीए की स्थापना। बढ़ती ऊर्जा मांग को देखते हुए भारत जैव ईंधन उत्पादन क्षमता बढ़ाने पर विचार कर रहा है। भारत की इथेनॉल उत्पादन क्षमता बारह दशमलव चार अरब डॉलर। गुड़ आधारित भट्टियों की क्षमता आठ दशमलव एक अरब डॉलर। अनाज आधारित भट्टियों की क्षमता चार दशमलव तीन अरब डॉलर। भारत, अमेरिका और ब्राज़ील का योगदान पचासी परसेंट वैश्विक इथेनॉल उत्पादन, यानी भारत, अमेरिका और ब्राज़ील तीनों मिलकर के वैश्विक इथेनॉल उत्पादन का पचासी परसेंट प्रोवाइड करते हैं। सरकारी तेल विपणन कंपनियों ने पिछले आठ वर्षों में डिस्टिलर्स को बयासी हज़ार करोड़ रुपए का भुगतान किया, जिसमें से अड़तालीस हज़ार करोड़ रुपए किसानों के पास गए। भारत का ई ट्वेंटी ईंधन एक हज़ार तीन सौ पचास आउटलेट्स पर उपलब्ध है। 2025 तक राष्ट्रव्यापी कवरेज। भारत को 2040 तक वैश्विक ऊर्जा मांग वृद्धि में पचासी परसेंट का योगदान। मित्रों, वैश्विक जैव ईंधन बाजार। मित्रों, उत्पाद द्वारा कौन कौन से ऐसे उत्पाद हैं जो जैव ईंधन हैं? तो वे हैं बायोडीजल, इथेनॉल, उन्नत जैव ईंधन। इसके बाद मित्रों, अनुप्रयोग इनका कहाँ कहाँ होता है? तो परिवहन में होता है, विद्युत उत्पादन में और गर्मी पैदा करने में। इसके बाद वैश्विक आंकड़े देखें तो 28 मिलियन डॉलर सी ए जी आर क्षेत्र के आधार पर देखें ये कहाँ कहाँ पर जैव ईंधन पाए जाते हैं, तो एशिया प्रशांत में पाया जाता है, यूरोप, उत्तरी अमेरिका में पाया जाता है। मित्रों, G20 के संबंध में और बात करें तो वैश्विक आर्थिक और वित्तीय मुद्दों पर चर्चा करने के लिए एशियाई वित्तीय संकट के बाद उन्नीस सौ निन्यानवे में स्थापित किया गया। कोई स्थायी सचिवालय नहीं है। सदस्य उन्नीस देश और यूरोपीय संघ। स्थायी अतिथि स्पेन। G20 शिखर सम्मेलन प्रतिवर्ष होता है। G20 presidency Bharat. Theme एक पृथ्वी एक परिवार एक भविष्य। शेरपा G20 देशों के प्रतिनिधियों के रूप में एजेंडा और कार्य का समन्वय उनके द्वारा किया जाता है। ट्रोइका, प्रेसिडेंसी ट्रोइका पिछली, वर्तमान और आने वाली प्रेसिडेंसी द्वारा समर्थित। मित्रों, G20 की जो प्रेसिडेंसी होती है वो ट्रोइका के माध्यम से होती है, यानी इनमें तीन देशों की बात होती है कि पहले कौन करेगा, जैसे 2022 में इंडोनेशिया ने किया था, फिर 2023 में कौन करेगा ये हो जाता है, फिर उसके बाद अगले साल यानी जैसे 2023 चल रहा है तो 2024 में ब्राज़ील करेगा। इस तरह से ट्रोइका के माध्यम से G20 presidency को डिक्लेयर किया जाता है। मित्रों, इसकी मीटिंग 2008 से शुरू हुई थी वाशिंगटन डीसी यूनाइटेड स्टेट से, और ये हाल ही की बैठक 2023 न्यू दिल्ली इंडिया में संपन्न हुई।
मित्रों, ये वाशिंगटन में जो प्रथम मीटिंग हुई थी। मित्रों, हमारा वीडियो यहीं पर समाप्त होता है। फिर मिलते हैं किसी अन्य वीडियो के साथ। मित्रों, एक चीज़ और हुआ था G20 में, अफ्रीकन यूनियन को G20 का स्थायी सदस्य स्थायी सदस्य बनाया गया है। मित्रों, अफ्रीकन यूनियन में कुल पचपन देश आते हैं। नॉर्थ से सात देश आते हैं, साउथ से दस देश आते हैं, वेस्ट से पंद्रह देश, ईस्ट से चौदह देश और सेंट्रल से नौ देश आते हैं। मित्रों, ये जो है अफ्रीकन यूनियन का फ्लैग है। मित्रों, हमारा वीडियो यहीं पर समाप्त होता है। फिर मिलते हैं किसी अन्य वीडियो के साथ। तब तक के लिए जय हिंद।